हम बात कर रहे हैं IOC की। लास्ट ट्रेडिंग डे की बात करें तो साइडवेज हमको काम करता नज़र आ रहा है। market के गिरावट के साथ बड़ी गिरावट market में भी देखने के लिए मिली थी और IOC में भी हमको बड़ी गिरावट देखने के लिए मिली। market ने भी रिकवरी दिखाई है और 147 के सपोर्ट से IOC में भी हमको रिकवरी देखने के लिए मिली। अब इस रिकवरी के बाद हम देख सकते हैं स्टॉक ने 167.50 तक के टारगेट दिखाए, वहाँ से अगेन गिरावट देखने के लिए मिली। जब गिरावट आई है तो जहाँ से स्टॉक ने सपोर्ट ले रहा था उसी लेवल पर सपोर्ट लेकर इसमें रिकवरी देखने के लिए मिली है। नीचे की ओर 162.50 का जो लेवल है इमीडिएट सपोर्ट का काम करेगा। नेक्स्ट जो तगड़ा सपोर्ट रहेगा 160 का लेवल, इसका तगड़ा और इम्पोर्टेंट सपोर्ट रहेगा। यहाँ से स्टॉक रिकवरी दिखाता हुआ नज़र आता है, आ रहा है। बाउंस बैक होता है तो आने वाले ट्रेडिंग डे में जहाँ से स्टॉक ने रिजेक्शन लिया है ये इमीडिएट टारगेट रहेगा 167.50 का लेवल। यहाँ तक का जंप आने वाले ट्रेडिंग डे में स्टॉक दिखा सकता है। इसको ब्रेकआउट कर गया तो फिर नेक्स्ट रेजिस्टेंस फेस करने वाला है जहाँ से stock multiple time rejection face कर चुका है 170 का लेवल। 170 का लेवल ब्रेकआउट करके अगर IOC इसके ऊपर सस्टेन हो जाता है 170 के ऊपर दो तीन दिन सस्टेन होना चाहिए IOC ने, दो तीन दिन 170 के ऊपर ब्रेकआउट करके सस्टेन होना चाहिए। तो वैसे कंडीशन में फिर IOC 180 का लेवल ब्रेकआउट करता नज़र आ सकता है। 170 के ब्रेकआउट के बाद अगला टारगेट रहेगा 180, लेकिन 180 के ब्रेकआउट के लिए इम्पोर्टेंट चीज़ रहेगी 170 के ऊपर दो तीन दिन सस्टेन होना, जिसको हमने अभी अभी डिस्कस किया है। अगर इसके ऊपर सस्टेन होता है 170 के ऊपर तो वैसे कंडीशन में 180 का लेवल भी IOC ब्रेकआउट करता नज़र आ सकता है, फिर उसके बाद बड़े टारगेट IOC दिखा सकता है। वीडियो एजुकेशन पर्पस के लिए कोई बाय सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। अगर आप डीमैट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो डिस्क्रिप्शन में दी गई लिंक से कर सकते हो।